Hello friends, my name is Dr. Anand Kumar Sharma. I'm rank 62 CSE 2018. इस वीडियो में will be discussing subject wise कि आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स क्या हैं, कि आपको इस साल के मेंस के लिए कि क्या आपको कवर करने चाहिए ताकि आप अच्छे से मार्क्स स्कोर कर पाएँ। तो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स के लिए दो अप्रोच हैं। कुछ टॉपिक्स मैं बताऊंगा कैसे करना है, कुछ आपको खुद आइडेंटिफाई करने हैं। खुद आइडेंटिफाई कैसे करने हैं, 2013 से 2018 के पेपर उठाइए, उसमें सबसे पहले आपको देखना है कुछ टॉपिक्स हैं जो हर साल आते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मैं बताता हूँ, जैसे पेपर टू में पॉवर्टी और हंगर पे क्वेश्चन या हेल्थ एंड एजुकेशन पे क्वेश्चन हर साल आएगा, तो वो टॉपिक आपको एक जगह लिस्ट करने हैं कि सबसे पहले कि हर पेपर के वन टू थ्री फोर के कौन से टॉपिक्स हैं जिसपे हर साल क्वेश्चन आ ही रहा है। फिर उसके बाद पेपर्स के क्वेश्चंस को आपको डिवाइड करना है कि उसके बाद आपको आइडेंटिफाई करना है कि तेरह से लेकर अठारह तक सिलेबस का कौन सा टॉपिक है जो अभी तक आया ही नहीं है, एक बार भी नहीं आया। और उसके बाद आपको आइडेंटिफाई करना है कौन सा टॉपिक जो सत्रह और अठारह में आ, आ गया और कौन सा टॉपिक सोलह में आया लेकिन सत्रह अठारह में नहीं आया। तो बेसिकली आपको एक डिवाइड करना है टॉपिक्स का कि कौन से टॉपिक्स हैं जो हर साल आ रहे हैं, कौन से टॉपिक हैं जो अभी तक नहीं आए हैं, कौन से टॉपिक हैं जो सत्रह अठारह में आ गए हैं और कौन से टॉपिक हैं जो सोलह में आए थे लेकिन सत्रह अठारह में नहीं आए। विच मीन्स कि आपको जब रेंज कर लिया तो इसकी इंपॉर्टेंस क्या है कि सबसे पहला इंपॉर्टेंस है कि मतलब जो टॉपिक हर साल आ रहे हैं उसको आपको प्रिपेयर करके रखना है। फिर अगला पार्ट इज कि कौन सा टॉपिक जो अभी तक नहीं आया, अभी तक नहीं आया मतलब वो तो पक्का ही आएगा इस साल। फिर तीसरा है सत्रह अठारह में जो आया है तो हो सकता है उसको आप थोड़ा कम वेटेज दे सकते हैं, ऐसा नहीं छोड़ना है क्योंकि वो रिपीट हो सकता है, बट कम वेटेज दे सकते हैं। और उसके बाद जो सोलह में आया वो जो सत्रह अठारह में नहीं आया तो हो सकता है उसके भी रिपीटिशन के चांसेस फिर बढ़ जाते हैं। तो इस तरीके से आप अपने टॉपिक्स को डिवाइड करेंगे। इस पे हम डिस्कस करते हैं पेपर वाइज कि कैसे कैसे कुछ कुछ टॉपिक्स हैं जो हमेशा आ रहे हैं, कुछ कुछ टॉपिक्स हैं जो बहुत टाइम से नहीं आए हैं। तो इस तरीके से हम डिस्कस कर लेते हैं। तो जैसे पहला टॉपिक है Indian culture will art forms, literature and architecture. तो इसमें हर साल अलग अलग क्वेश्चन आता है। एक बार स्तूपा पे क्वेश्चन आ चुका है, फिर कभी ट्रेड एंड उस पर क्वेश्चन आया है। तो इसमें सबसे आपको आइडेंटिफाई करना है कुछ कुछ चीजें, जैसे केव्स हैं, पेंटिंग्स हैं, म्यूजिक एंड डांस फॉर्म है और टेम्पल आर्किटेक्चर है। इसमें क्वेश्चन बहुत टाइम से नहीं आया है, तो ये टॉपिक्स हैं जिस पे आप कवर कर सकते हो, या फिर लिटरेचर वाला जो पोर्शन है इस पर डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आया। लास्ट इस बार ट्रैवलर्स पे क्वेश्चन आ गया है तो वो थोड़ा लिटरेचर का था, बट आपने टेम्पल आर्किटेक्चर पे अभी तक क्वेश्चन नहीं आया डायरेक्टली, म्यूजिक पे अभी तक क्वेश्चन नहीं आया, केव्स एंड पिलर्स पे नहीं आया है। तो इन टॉपिक्स को आप थोड़ा सा प्रिपेयर करें आर्ट एंड कल्चर में, तो ये आपको वो देंगे। आर्ट एंड कल्चर एक क्वेश्चन आता है, बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड करने की ज़रूरत नहीं है। इन आठ सात आठ टॉपिक्स हैं, उनमें से ये तीन चार टॉपिक्स पे ज़्यादा अच्छे से फोकस करके रखें। मॉडर्न हिस्ट्री में अगर आपने आइडेंटिफाई किया हो तो मॉडर्न हिस्ट्री में एक तो हमेशा 1857 के बाद वाले जो टॉपिक्स हैं उन पे ज़्यादा फोकस करना है। एक क्वेश्चन गांधीयन एरा पे आता है, तो गांधीयन एरा को अच्छे से प्रिपेयर करिए कि गांधी जी का क्या रोल था, गांधी जी ने क्या स्ट्रैटेजीज अपनाई, गांधी जी के कौन-कौन से मूवमेंट्स थे, क्या मूवमेंट्स में क्या रीजंस थे, उन्होंने क्या रोल प्ले किया, उस चीज़ पे आपको करना है। दूसरा टॉपिक आता है कॉन्ट्रीब्यूशंस, कि गांधी जी की कंट्रीब्यूशन, सुभाष चंद्र बोस की कंट्रीब्यूशन, अंबेडकर जी की, नेहरू जी की कंट्रीब्यूशन और उनका comparison. Comparison in the sense how Gandhi style and Nehru ji style was different, Gandhi style and Subhash Chandra Bose style was different, Gandhi ji and Ambedkar styles were different, और नेहरू जी और Patel ji style were different. So on this you have to focus कि आपकी इनकी स्टाइल कैसे डिफरेंट है, इस चीज पे थोड़ा फोकस करिए। उसके अलावा थोड़ा जो पॉलिसीज रही हैं ब्रिटिश गवर्नमेंट की, एजुकेशन पॉलिसी, देन आपकी रेलवेज के लिए क्या किया, कैसे रेलवेज का डेवलपमेंट किया, education policy, cultural policy, then official civil services के लिए जो डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी थी, इन पॉलिसीज पे थोड़ा सा आप फोकस रखिए ताकि आप आइडेंटिफाई कर पाएँ। इसके साथ में जो एक्ट्स हैं वो भी एक पॉलिसी का ही पार्ट है कि Montagu Chelmsford reform, Morley Minto reform, 1935 acts, इन पे भी फोकस करिए, इनके प्रिंसिपल्स एंड प्रोविजंस क्या थे, ताकि आप आइडेंटिफाई कर। पोस्ट इंडिपेंडेंस एरा में एक इमरजेंसी ऐसा टॉपिक है जो अभी तक कवर नहीं हुआ, जो अभी तक क्वेश्चन नहीं आया है डायरेक्ट, तो इमरजेंसी वाले टॉपिक पे आप थोड़ा सा फोकस करके रख सकते हैं। प्लस 1971 वाले वॉर पे भी आप कर सकते हैं। ये दो टॉपिक्स हैं जो थोड़े लाइकली हैं कि आ सकते हैं। वर्ल्ड हिस्ट्री ये सबसे ज़्यादा अनप्रिडिक्टेबल टॉपिक है, सबसे बड़ा टॉपिक है और सबसे अनप्रिडिक्टेबल, पता नहीं कब से क्या आ जाए। तो मेरी एडवाइस ये रहेगी कि बेटर टू स्ट्रिक्ट जो सिलेबस में दिया हुआ है, पहले जो सिलेबस के टॉपिक्स हैं उनको कवर कर लो, उसके बाद आपकी श्रद्धा है जितने आप कवर कर पाएँ। पिछले साल तो क्वेश्चन भी नहीं आया इससे, हर साल क्वेश्चंस कम होते गए हैं, तो इस पर आप थोड़ा स्मार्ट वर्क करिए कि जो सिलेबस के टॉपिक्स हैं उन पे फोकस कर लीजिए, ज़्यादा पे आप कर नहीं पाएंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है।
अब ये देखिए बाकी के जो क्वेश्चन है सोसाइटी वाले क्वेश्चन, सोसाइटी में जनरली आप देखो वुमेन पे क्वेश्चन हर साल आएगा, कास्ट इश्यूज पे क्वेश्चन, ग्लोबलाइजेशन पे क्वेश्चन, ये तीन ऐसे टॉपिक्स हैं जिन पे क्वेश्चन हर साल आते ही आते हैं, डायरेक्टली और indirectly they are asking on the question. तो प्रिपेयर these topics अच्छे से, women, caste issues and globalisation. Globalisation के प्रोज कॉन, उसका इफेक्ट अदर अदर सेक्टर्स पे क्या था वो। उसके अलावा मैंने बताया जैसे पॉवर्टी, हंगर, ये ऐसे टॉपिक्स हैं जिनमें वन और टू में दोनों में क्वेश्चंस आ जाते हैं, तो उस पर अपने बना के रखिए बेसिक स्टैटिस्टिक्स, बेसिक डायमेंशन, क्या इश्यूज हैं, क्या पॉवर्टी के लिए मेजर्स लिए हैं गवर्नमेंट ने, क्या क्या इश्यूज हम कर सकते हैं, सॉल्यूशंस क्या हैं। उसके अलावा ये तीन एक टॉपिक है जिससे घूम फिर के क्वेश्चन आता ही आता है, कम्युनलिज्म, रीजनलिज्म एंड सेक्युलरिज्म। इनमें से या तो दो टॉपिक पे हर साल क्वेश्चन आता है, हर साल रिपीटेडली क्वेश्चन आ रहे हैं, तो उसमें से आप इन तीनों पे स्ट्रॉन्ग करके रखिए। एनसीईआरटी में अच्छे से दिया है, अपना आप देखिए अंडरस्टैंडिंग भी स्ट्रॉन्ग रखिए ताकि आप कवर कर पाए, क्योंकि एक क्वेश्चन तो आएगा मिनिमम, हो सकता है तीनों पे आ जाए या दो पे आ जाए, पर एक तो मिनिमम आएगा ही आएगा। फिर उसके अलावा जियोग्राफिकल फिनोमिनाज में एक फिनोमिना हर साल आता है, आप रिपीट करके देख लीजिए, वो सुनामी, वोल्केनिक एक्टिविटी, अर्थक्वेक, किसी भी एक टॉपिक पे हर साल एक क्वेश्चन आ रहा है। कब, पहले कभी वोल्केनो पे आया, कभी सुनामी, तो वो आप पिछले साल के पेपर से उठाइए और देख लीजिए कि कौन सा क्वेश्चन पिछले साल से आ रहा है, अब ये बचा, अब ये आएगा, आप आइडेंटिफाई कर लेंगे। एक साल साइक्लोन आ गया, एक साल सुनामी आ गया, एक साल अर्थक्वेक आ गया, एक साल लैंडस्लाइड आ गया, तो आप आइडेंटिफाई कर पाएंगे कौन सा टॉपिक बच रहा है। उसके अलावा डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज, इंडिया में डिस्ट्रीब्यूशन रिसोर्सेज के लिए जो इकोनॉमिक ज्योग्राफी की एनसीईआरटी है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बेस क्वेश्चंस आते हैं, कैसे इंडस्ट्रीज लोकेट हो रही हैं, कैसे रिसोर्सेज हैं, what are the factors which determine location of industries, उस पर बेस क्वेश्चंस आ रहे हैं। तो उसको आप एनसीईआरटी की जो इकोनॉमिक ज्योग्राफी की एनसीईआरटी है उसको कवर कर लीजिए, उसमें चार पांच चैप्टर्स हैं इस टॉपिक पे, उन चैप्टर्स को अच्छे से पढ़। तो ये हमारा बेसिक था पेपर वन के लिए। अब हम शिफ्ट करेंगे पेपर टू के लिए क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। तो पहला topic Indian constitution. Indian constitution वाला टॉपिक है, ये मैंने हिस्ट्री में भी बताया था, यहाँ भी रिपीट कर रहा हूँ कि जितने भी गवर्नमेंट के कॉन्स्टिट्यूशन के डेवलपमेंट्स हुए हैं, एक्ट 1861, 1892, 1909, 1919, 1935, ये सारे जो कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट हुए, 1947 का एक्ट, इनको आपको पढ़ना है। साथ ही साथ बेसिक स्ट्रक्चर क्या है ये, और जो मेजर कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स हैं, forty second amendment, forty seven amendment, seventy third, seventy four amendment, इन अमेंडमेंट्स को बेसिकली आपको पढ़ना है। सेपरेशन ऑफ पावर एक ऐसा इशू है जिसपे क्वेश्चन आ सकता है, फिर से रिपीट कर। अच्छा, ये टॉपिक है comparison of Indian constitution with other constitution, इस पर इस साल क्वेश्चन आ गया है, उससे पहले नहीं आया था, पर ये क्वेश्चन दोबारा आ सकता है। इस बार उन्होंने इंडिया और यूएस को कंपेयर करने को बोला है, पर ये क्वेश्चन फिर से आ सकता है, इंडिया और यूके को कंपेयर कर सकते हैं या किसी और कंट्री के साथ कंपेरिजन करवा सकते हैं। तो ये क्वेश्चन को आप अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिएगा।
उसके अलावा अर्बन लोकल गवर्नेंस और रूरल लोकल गवर्नेंस, इस पे क्वेश्चन हर साल आता है। कभी जैसे लास्ट ईयर शायद अर्बन लोकल गवर्नेंस पे आ गया, उससे पहले पंचायती राज पे आया, ऑल्टरनेट आता है इन पे क्वेश्चन। तो इनके इश्यूज को, इनकी प्रॉब्लम्स को, इनके सॉल्यूशंस को प्रिपेयर करके रखिए। देन आरपीए पे क्वेश्चन हर साल एक क्वेश्चन कुछ ना कुछ आता ही आता है, तो आरपीए के आप बेसिक प्रोविजन स्टार्ट रखिए। उसके अलावा एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी आएगी, एक स्टैट्यूटरी बॉडी आएगी, ये भी उनका रूल है कि हर साल कोई ना कोई स्टैट्यूटरी बॉडी देते हैं और एक कॉन्स्टिट्यूशन, जैसे एनएचआरसी, एनसीडब्ल्यू इनमें से कुछ दे दिया, कॉन्स्टिट्यूशन में सीएजी, इलेक्शन कमीशन ये दे दिया। तो इन बॉडीज को बेसिक बेसिक इनकी प्रॉब्लम्स और इनके सॉल्यूशंस को रखिए। सेकंड एआरसी ने क्या रिकमेंड किया हुआ ये आइडेंटिफाई करिए। फिर एक क्वेश्चन आएगा एनजीओ या एसएचजीज पे, हर साल आता है, इनमें से भी ऑल्टरनेटिव क्वेश्चंस आते हैं, एनजीओ एसएचजी, तो इनके भी इश्यूज और इनके सॉल्यूशंस को आइडेंटिफाई करके रखिए कि क्या करना है। पेपर टू में आप बेसिकली देखेंगे लाइन वाइज क्वेश्चंस आते हैं, हर लाइन से एक क्वेश्चन होगा, बीस लाइन होंगी, बीस क्वेश्चंस हो जाते हैं, तो एक टॉपिक हर क्वेश्चन से आ ही रहा है। फिर health and education, poverty hunger को मैं बता ही रहा हूं हमेशा से कि ये आते ही आते हैं। सिविल सर्विसेज की प्रॉब्लम्स क्या है, इस पे क्वेश्चंस आना शुरू हो गया है पिछले दो साल से, और वेरी लाइकली है कि आप फिर आए, क्योंकि लैटरल एंट्री और इतने सारे सिविल सर्विसेज की रिफॉर्म्स गवर्नमेंट कर रही है, तो सिविल सर्विसेज पे क्वेश्चन फिर से आ सकता है। आईआर के क्वेश्चन ना चार तरीके के क्वेश्चन है, एक किसी इंस्टीट्यूशन पे आएगा, एक इंडिया के नेबर पे आएगा और एक इंडिया के किसी इंटरनेशनल किसी और अदर रीजन से होगा। तो नेबर वो आइडेंटिफाई कर लीजिए और इंटरनेशनल कंट्री वो आइडेंटिफाई होगी जिसके साथ रिसेंटली स्पेसिफिकली प्रीलिम्स और मेंस के बीच में बहुत ज्यादा गवर्नमेंट या प्राइम मिनिस्टर की विजिट्स हो रही हैं, उधर का हेड इधर आ रहे हैं या यहाँ के हेड वहां जा रहे हैं, जनरली उनसे आता है। तो आपको ये थोड़ा सा न्यूज में कैप्चर करके रखना पड़ेगा कि कौन सी कंट्रीज के साथ रिसेंटली हमारे बहुत ज्यादा डेवलपमेंट्स बढ़ गए हैं। जैसे इसराइल के साथ काफी डेवलपमेंट्स बढ़े थे, तो लास्ट ईयर क्वेश्चन इसराइल पे आ गया, तो वो आपको प्रीलिम्स और मेंस के बीच में आइडेंटिफाई करके रखना पड़ेगा कि कहाँ पे हमारे डेवलपमेंट्स हो रहे हैं, चाहे वो नेबर में हो या कहीं पे और किसी रीजन की कंट्रीज में। तीन तरीके के क्वेश्चंस आएंगे। उसके अलावा डब्ल्यूटीओ, वर्ल्ड बैंक, सार्क, इनके इश्यूज को आइडेंटिफाई करके रखिए, क्योंकि एक क्वेश्चन किसी ऑर्गेनाइजेशन पे आता है। डब्ल्यूटीओ काफी फेवरेट ऑर्गेनाइजेशन है यूपीएससी का, उसके क्वेश्चन रिपीटेडली पूछ रहे हैं। पेपर टू किया, अब हम शिफ्ट करते हैं पेपर थ्री की तरफ कि क्या क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं पेपर थ्री में। तो पेपर थ्री में सबसे पहला एक पहला टॉपिक है बजट। हर साल बजट पे एक क्वेश्चन आएगा ही आएगा, तो बजट के बेसिक प्रोविजंस आपको याद रखने हैं, क्योंकि बजट और इस साल का बजट अभी आने वाला है, तो इस बार बजट बहुत इंपॉर्टेंट है, एक क्वेश्चन तो मिनिमम आएगा ही आएगा। उसके अलावा इंक्लूसिव ग्रोथ, अनएम्प्लॉयमेंट के क्या प्रॉब्लम्स है, कैसे अनएम्प्लॉयमेंट क्रिएट कर सकते हैं, जॉबलेस ग्रोथ, स्किल डेवलपमेंट, ये चार टॉपिक्स हैं जिन पे क्वेश्चंस आते हैं, ऑल्टरनेटिवली आते हैं। तो इन चार टॉपिक्स पे आप अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिए, इनके इश्यूज क्या हैं, क्या गवर्नमेंट ने स्टेप्स लिए हैं और क्या मेजर्स और ले सकते हैं अनएम्प्लॉयमेंट के लिए, इंक्लूसिव ग्रोथ के लिए, जॉबलेस ग्रोथ को काउंटर करने के लिए एंड स्किल डेवलपमेंट के लिए।
अगला पोर्शन एग्रीकल्चर वाला पोर्शन है। इसमें से क्वेश्चन दो तीन से चार क्वेश्चन आप मिनिमम आएंगे। अब वो आइडेंटिफाई कर लो आप लास्ट ईयर देख के कि इरिगेशन वाला क्वेश्चन नहीं आया है, फिर से आ सकता है। फिर बफर स्टॉक पे क्वेश्चन आ सकता है, एमएसपी, पीडीएस, इनमें से कोई तीन या चार टॉपिक पे क्वेश्चन आएगा। वो आप ऐसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि पिछले दो तीन सालों में किस पे क्वेश्चंस नहीं आए हैं, तो जो बचा है उस पर टॉपिक्स को आप प्रिपेयर कर लीजिए ताकि आप identify. Live stock, poultry, then आपका ब्लू रेवोल्यूशन, एक्वाकल्चर, इन सारी चीज़ों के टॉपिक्स आप आइडेंटिफाई कर लीजिए क्या टॉपिक्स बचे हैं। हॉर्टिकल्चर पे जैसे क्वेश्चन आ गया, ब्लू रेवोल्यूशन पे क्वेश्चन आ गया, तो आपको आइडेंटिफाई करने पड़ेंगे क्योंकि इनमें से कोई एक टॉपिक आएगा ऑल्टरनेटिव ईयर्स में। फूड प्रोसेसिंग से तो क्वेश्चन आएगा ही आएगा, इसके प्रॉब्लम, सॉल्यूशंस, क्या इश्यूज हैं, ये आपको प्रिपेयर करना है। लैंड रिफॉर्म का आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा किस साल किससे क्वेश्चन नहीं आया है। इंफ्रास्ट्रक्चर में आपका energy, port, roads, airport, railways, अब तक रेलवेज से क्वेश्चन नहीं आया काफी टाइम से, और आपका रोड से नहीं आया, बाकी और पोर्ट, ये तीन टॉपिक हैं। एयरपोर्ट, एनर्जी, इनसे क्वेश्चन आ चुके हैं, ठीक है, और पोर्ट और रेलवेज और रोड्स, इन तीन पे आप, आप प्रिपेयर कर लीजिए क्या इश्यूज हैं, क्या सॉल्यूशन कर सकते हैं, क्या गवर्नमेंट ने स्टेप्स लिए हैं अभी तक। इन्वेस्टमेंट मॉडल में पीपीपी मॉडल पे एक क्वेश्चन आता है जनरली, वो बीओटी पूछ सकते हैं, कुछ भी पूछ सकते हैं। साइंस एंड टेक में करंट अफेयर्स इंपॉर्टेंट है, इंडिया की न्यूक्लियर प्रोग्राम, स्पेस प्रोग्राम और मिसाइल प्रोग्राम, ये तीन मिनिमम टॉपिक हैं जो प्रिपेयर करके रखिए। इनमें से किसी एक पे क्वेश्चन आ ही सकता है डायरेक्टली। डिजास्टर मैनेजमेंट पे एक क्वेश्चन कंफर्म्ड है, सेकंड एआरसी से डिजास्टर मैनेजमेंट अच्छे से पढ़ लीजिए, एक क्वेश्चन पक्का ही आएगा। सिक्योरिटी पे तीन चार टॉपिक्स हैं, एक तो cyber security, terrorism, left wing extremism and उसके अलावा आपका मनी लॉन्ड्रिंग। ये चार टॉपिक्स हैं, ये ऑल्टरनेट ईयर्स में आते हैं, दो टॉपिक्स मिनिमम। तो आप आइडेंटिफाई करिए कौन से चार टॉपिक, दो टॉपिक्स पिछली बार आ चुके हैं, इस बार नहीं आए हैं, उनको अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिए। अच्छा, एक ये टॉपिक है जिस पर अभी तक क्वेश्चन आया ही नहीं है, ये उस कैटेगरी में आता है, वो है various security forces and their mandate. इस पर अभी तक क्वेश्चन नहीं आया है, तो वेरी लाइकली है कि इस साल क्वेश्चन इस पे आए। इसको आप अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिए। Specifically paramilitary forces, central arm police forces, इनके इश्यूज क्या हैं, क्या सॉल्यूशंस हैं, गवर्नमेंट ने क्या किया है और क्या किया जा सकता है, इसको अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिए। अगला टॉपिक हमारा है, हमने पेपर थ्री किया, अब हम पेपर फोर पे करते हैं। पेपर फोर पे एथिक्स, इंटीग्रिटी एंड एप्टीट्यूड में तो कुछ कुछ क्वेश्चंस हैं जिसको आप आइडेंटिफाई करने के लिए बेसिक, जैसे एथिक्स, एथिक्स रिलेटेड एक क्वेश्चन आएगा कि एथिक्स की इंपॉर्टेंस क्या है, एथिक्स की एसेंस क्या है, एथिक्स क्यों इंपॉर्टेंट है, why do we need to be ethical या why do we need to be moral, ऐसे क्वेश्चंस एक आते हैं घुमा फिरा के, तो इसका आंसर आप प्रिपेयर करके रखिए। फिर पांच या सात हमारी सिविल सर्विसेज वैल्यूज दी हुई है सिलेबस में, इनमें से दो वैल्यू जनरली आती हैं, अब वो आप आइडेंटिफाई कर लीजिए कौन सी वैल्यू पिछले सालों में आई है अब बची है। जैसे integrity, impartiality, non partisanship, objectivity, dedication to public service, empathy, tolerance, compassion. इनमें से कोई भी दो वैल्यूज आएंगी तो हर वैल्यू की बेसिक डेफिनेशन, उसकी इंपॉर्टेंस क्या है सिविल सर्विसेज में, और उसके दो या तीन रियल लाइफ एग्जाम्पल्स, ये आप प्रिपेयर करके रखिए, ये पक्का आएगा। फिर एटीट्यूड या एप्टीट्यूड बेस्ड क्वेश्चन पे डायरेक्ट क्वेश्चंस अभी नहीं आए हैं, इनडायरेक्टली पूछते हैं कि एटीट्यूड कैसे इंपैक्ट होता है, एटीट्यूड को कैसे चेंज कर सकते हैं, एटीट्यूड का इंपैक्ट बिहेवियर पे क्या है, जैसे स्वच्छ भारत अभियान में कैसे हम एटीट्यूड चेंज कर रहे हैं, इस तरीके के क्वेश्चंस इनडायरेक्टली आते हैं, एप्लीकेशन बेस्ड एटीट्यूड पे क्वेश्चंस। इमोशनल इंटेलिजेंस पे क्वेश्चन आएगा, इसके कंपोनेंट्स याद करिए, इसकी एसेंस याद करिए, इसकी इंपॉर्टेंस याद करिए और इसकी एप्लीकेबिलिटी कैसे है सिविल सर्विसेज में, ये आप याद करिए, इस पे क्वेश्चन पक्का आएगा। फिर आते हैं कुछ क्वेश्चन गवर्नेंस रिलेटेड, जैसे what is good governance, what is ethical governance, transparency क्या है, अकाउंटेबिलिटी क्या है, कैसे इंप्रूव कर सकते हैं ये, कैसे बढ़ा सकते हैं, करप्शन क्या है, लैक ऑफ एथिक्स की वजह से क्या इम्पैक्ट हो सकता है गवर्नेंस में, लोगों की क्या, लोगों को सिटीजन सेंट्रिक गवर्नेंस कैसे बनाए हैं, ई गवर्नेंस का क्या रोल है, तो ये सारी चीजें जो हैं वो कैसे इम्पैक्ट करती हैं, इस पे क्वेश्चन आ सकता है। अब कुछ क्वेश्चन है जो डायरेक्ट है, जैसे आरटीआई पे क्वेश्चन डायरेक्ट आएगा ही आएगा, code of conduct, code of ethics पे, सिटीजन चार्टर पे, वर्क कल्चर पे, क्वालिटी ऑफ सर्विस डिलीवरी पे, करप्शन पे, ये सारे टॉपिक्स ऐसे हैं जिन पे एक क्वेश्चन पक्का आता है। जो 14-15 क्वेश्चन है, 5 या 6 क्वेश्चन इस वाली लाइन से, जो प्रोबिटी एंड गवर्नेंस वाली लाइन है जिसमें 5 7 8 टॉपिक दिए हैं, इनमें 2 या 3 क्वेश्चन आप मान के चलिए। तो इस वाली लाइन को आप अच्छे से प्रिपेयर करिए with the issues, with the solutions, what can be done, what government has done and what are the some real life good examples and the models for it. तो ये वाली लाइन इसलिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो इस तरीके से इस वीडियो में हमने डिस्कस किया पेपर 1, 2, 3 और 4 के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स क्या हैं, कैसे आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं इंपॉर्टेंट टॉपिक्स और कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो हमने बताए जो इस साल के मेंस में आ सकते हैं। Thank you.
Chanakya IAS academy के साथ जुड़े रहने के लिए अभी सब्सक्राइब करें और हमारी नई वीडियोस की जानकारी रखने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।